नमस्कार दोस्तों, gk24tech में आपका स्वागत है। दोस्तों आज जिस क्लास को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ये मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की क्लास है, जिसके अंदर एमपी के अंदर जितने भी एग्जाम्स हुए हैं अभी तक, ग्रुप 4 हो, patwari हो, ए टू जेड ग्रुप 1, इस टाइप के सारे एग्जाम्स के Previous year के जो पेपर है उनके अंदर से केवल एमपी का जीके हमने उठाया है, जिसमें एमपी किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है एमपी के अंदर, वो सारे क्वेश्चंस आपको इस क्लास में देखने को मिलेंगे। तो 2000 से 2500 के आसपास सारे प्रश्न हैं, जिसका ये पूरा संग्रह हमने अलग-अलग करके उठाया है वहाँ से, तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे, तो ये हमारा इसके अंदर कवर होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस हमारे पास बहुत ज़्यादा है और समय कम है, को देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, किस नदी को मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है? उम्मीद है सभी को पता होगा, नर्मदा नदी को कहा जाता है। मध्य प्रदेश के अलावा केन नदी राज्य में बहती है। तो मध्य प्रदेश के अलावा केन नदी कौन-कौन से राज्य में बहती है? तो केन नदी आपका यूपी में बहती है, क्योंकि केन नदी ऊपर की ओर जाती है, यानी उत्तर दिशा की ओर नदी बहती है केन नदी, इसलिए उत्तर की ओर कौन सा हमारा राज्य है? उत्तर प्रदेश है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बॉलीवुड के गाने के लिए एक गीतकार के रूप में काम किया है? ठीक है, तो ये है राहत इंदौरी, राहत इंदौरी ने काम किया है। संजय राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश और राज्य में आता है। संजय राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आता है, क्योंकि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों ज्वाइंट थे, बाद में ये जब अलग-अलग हुए तब 2001 में, तब ये छत्तीसगढ़ अलग बना, तो ये इसका आधा जो पार्ट है वो उस साइड चला जाता है, कुछ पार्ट एमपी में भी देखने को मिलता है। तो छत्तीसगढ़ राज्य इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, त्यौहार की शुरुआत के लिए के साथ ही बरेदी नृत्य किया जाता है, तो काई में किया जाता है? दिवाली पर किया जाता है। बरेदी नृत्य की बात कर रहे हैं कि बरेदी नृत्य कब किया जाता है, तो दिवाली के पर्व पर यह किया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कप्तान रूप सिंह स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो ये ग्वालियर में स्थित है कप्तान रूप सिंह स्टेडियम, अच्छे से याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है। और अगर पूछा जाता है कि महिला हॉकी अकादमी कहाँ है, तो ये ग्वालियर में है और 2006 में ये बनी थी, ठीक है। और पुरुष हॉकी अकादमी आपकी भोपाल में मिलेगी 2007, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में जल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? हनुमंतिया टापू काफ़ी चर्चित ये प्लेस है, इसका क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए याद रखिएगा मध्य प्रदेश में जल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो हनुमंतिया टापू पर। अगला क्वेश्चन है, भारत भवन कब स्थापित हुआ था? ठीक है, तो भारत भवन अट्ठारह उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है, उन्नीस सौ बयासी में भारत भवन स्थापित हुआ था। और कहाँ पे है भारत भवन? आपके भोपाल में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2014 सर्वेक्षण के अनुसार बाघों की आबादी के संदर्भ में मध्य प्रदेश का स्थान क्या है? मतलब कौन सा स्थान है मध्य प्रदेश का बाघों के संरक्षण के लिए? तो तीसरा स्थान है, ठीक है, याद रखिएगा अच्छे से, तीसरा स्थान। और अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की राज्य मछली क्या है? मतलब राज्य मछली का आपको नाम बताना है कि मध्य प्रदेश की राजकीय मछली कौन सी है, तो महासीर है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि पशु कौन सा है? तो आपको क्या बताना है, बारहसिंगा बैटरी प्रजाति का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो ये 2017 का टाइम था, उस समय पूछा गया था, तो ये हेमंत गुप्ता थे उस समय मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। और अभी कौन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि अभी मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है। मैं देखना चाहता हूँ कितना लेवल है आपका, आप कौन-कौन आंसर दे पाते हैं इसका, ठीक है, या फिर मैं अगले वीडियो में इसका आंसर आपको दे दूंगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, डिजिटल डाकिया योजना को किसको प्रोत्साहित करने के लिए शुरू किया गया था? डिजिटल डाकिया, ठीक है, तो कैशलेस लेन देन को, कैशलेस लेन देन को कम करने के लिए या फिर बंद करने के लिए डिजिटल डाकिया शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, कितने स्थानों पर इस वर्ष भगोरिया उत्सव मनाया गया था? तो 34 स्थानों पर भगोरिया उत्सव मनाया गया था 2017 के टाइम पे। करंट का क्वेश्चन है साथियों। अगला क्वेश्चन है, उच्च स्वच्छ सर्वेक्षण 2017 में शीर्ष 10 रैंक में मध्य प्रदेश कितने शहर हैं? तो जो 10 की रैंकिंग होती है टॉप 10 की, उसमें मध्य प्रदेश के कितने शहर शामिल हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो इसमें 2 शहर शामिल है, कितने? 2। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कितने ज़िलों में दीनदयाल रसोई योजना शुरू की गई है? तो उन 50 ज़िलों में। ये करंट का क्वेश्चन है आपका उस टाइम का। अब नए नए क्वेश्चंस बनने लगे हैं, तो इस टाइप से करंट के क्वेश्चन भी बनते हैं और एमपी के क्वेश्चन भी बनते हैं, तो आप करंट पे भी ध्यान दीजिएगा अच्छे से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा 1919 में भारत के प्रथम जैव क्षेत्र रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था? तो सतपुड़ा। दो हज़ार छः, अ, अ, उन्नीस सौ निन्यानवे में कौन सा किया गया था जैव क्षेत्र रिजर्व? आपका सतपुड़ा, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्थानों में से कौन से स्थान को पाताल के लिए मार्ग माना जाता है? पाताल के लिए मार्ग पूछा है तो तामिया को, याद, याद रखिएगा अच्छे से, पाताल के लिए तो तामिया। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश को लगातार कितनी बार सर्वश्रेष्ठ पर्यटन का पुरस्कार मिला है? 3 बार, 2017 के टाइम तक 3 बार ये स-, जो है कि पर्यटन राज्य का स्व-, सर्वश्रेष्ठ पर्यटन राज्य का पुरस्कार मिल चुका है। ये करंट का क्वेश्चन है 2017 के टाइम का। मध्य प्रदेश के क्रिकेटर चंदू सरवटे भारतीय टीम में के रूप में खेलते थे, तो ये ऑलराउंडर के रूप में खेलते थे। इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे चंदू सरवटे हैं तो ये क्या ऑलराउंडर थे, तो हर खिलाड़ी के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किस वर्ष में चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म हुआ था? 1906 में चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म हुआ था। अब क्वेश्चन बदल के पूछ भी सकते हैं कि चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म किस राज्य, अ, आपके ज़िले में हुआ था। चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म अलीराजपुर में हुआ था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में निदा फजली को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था? ये 2013 में दिया गया था, ये भी करंट का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष में मध्य प्रदेश क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन दिया था? तो उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में रणजी ट्रॉफी में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पीर बुधान का मेला किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो ये शिवपुरी में आयोजित किया जाता है पीर बुधान का मेला। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक बुनी हुई रस्सी किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है भवानी प्रसाद मिश्र। ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा, ये बहुत सी एग्जाम में मैंने देखा है कि बुनी हुई रस्सी के बारे में काफ़ी क्वेश्चन बने हैं, तो बुनी हुई रस्सी भवानी प्रसाद मिश्र की है। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद समीर दाग कौन से खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। साथियों एक और मैंने वीडियो बना के रखा है जिसमें मैंने अभी करंट के लिए जितने भी आपके खिलाड़ी हैं उन किस खेल से संबंधित है और कौन सा पदक जीता है उसके बारे में वीडियो बनाया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि काफ़ी हेल्प मिलेगी, इस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। ये 2017 में पूछा गया, उस टाइम हाईलाइट थे समीर दाद, तो समीर दाद का पूछ लिया कि ये हॉकी से संबंधित है, इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, आप अच्छे से याद रखिएगा। ये है अगला हमारा assistant sub inspector L D C A S I जो होता है एम पी के अंदर, उसका पेपर है। तो इसके एमपी में क्या पूछा गया था, मध्य प्रदेश में किस वर्ष में इकबाल पुरस्कार स्थापित हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासी सत्तासी में इकबाल पुरस्कार स्थापित हुआ था। अगला क्वेश्चन है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ चौरानवे में पन्ना टाइगर रिजर्व को, जब पन्ना टाइगर रिजर्व बना था, मतलब कुल मिला के इसको पन्ना टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे। अगला क्वेश्चन है, जबलपुर का ध्वज सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था? तो जो जबलपुर का ध्वज सत्याग्रह हुआ था यह 1923 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खेल से वर्षा वर्मन जुड़ी हुई है? तो वर्षा वर्मन निशानेबाजी से। ठीक है, तो ये फिर से एक करंट का क्वेश्चन पूछा गया खिलाड़ियों को लेकर, तो खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये तो आपको याद रहना ही चाहिए। तो आप सभी खिलाड़ियों का एक लिस्ट वो जो मैंने दी हुई है उसको अच्छे से पढ़ें, तो ये सारे क्वेश्चन बन जाएंगे आपके। भारत भवन के वास्तुकार कौन है? चार्ल्स कुरिया। भारत भवन के कौन है? चार्ल्स कुरिया, अच्छे से याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा पर्यटन स्थल इंदौर में स्थित है? इंदौर में पूछा गया है कि कौन सा पर्यटन स्थल है, तो छतरी बाग। छतरी बाग आपका इंदौर में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है, कालियादह महल कहाँ स्थित है? उज्जैन में। कालियादह कहाँ पे है? उज्जैन में। अगला क्वेश्चन है, बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य में कौन सा वनस्पति पाया जाता है? बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य में सबसे ज़्यादा बांस देखने को आपको मिलेंगे। बांसे बोरी बांसे बांस, आप इस टाइप से याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अनिल काकोड़कर को पद्म पद्म विभूषण पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? तो 2009 में अनिल काकोड़कर को पद्म विभूषण मिला था।
अगला क्वेश्चन है, रमेश चंद्र लाहोटी मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश थे, कौन से नंबर के थे? महे रमेश चंद्र लाहोटी, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन फिर से बनने वाला है अब, क्योंकि ये बहुत चर्चित रहे थे रमेश चंद्र लाहोटी, तो ये पैंतीसवें थे, ठीक है, पैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉलीवुड की पार्श्व गायिका ममता शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था? तो ममता शर्मा का जन्म ग्वालियर में हुआ था। पार्श्व गायिका ममता शर्मा का जन्म ग्वालियर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, नरवर का किला कहाँ स्थित है? ये विंध्य पर्वत श्रेणी में स्थित है। नरवर का किला विंध्य पर्वत श्रेणी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कौन से संभाग में अधिकतम संख्या में जिले हैं? कौन से संभाग में सबसे ज़्यादा जिले हैं? इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है। तो इंदौर संभाग के अंदर सबसे ज़्यादा जिले आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा की, नर्मदा नदी किस ओर सतपुड़ा टाइगर रिजर्व स्थित है? तो दक्षिण की ओर। सतपुड़ा नर्मदा के दक्षिण की ओर है। नर्मदा इस टाइप से बहती हुई जाती है, तो इधर तो विंध्य पर्वत श्रेणी आ जाती है, इधर सतपुड़ा आ जाता है आपका। तो सतपुड़ा पूछा है तो ये दक्षिण हो जाएगा और नर्मदा नदी का ये उत्तर हो जाएगा, इसलिए याद रखिएगा सतपुड़ा कहाँ मिलेगा?
नदी के दक्षिण की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मांडू का जहाज महल वास्तुकला का एक अच्छा उदाहरण है। तो कौन सी वास्तुकला का ये उदाहरण है? ये अफगान का है, ठीक है। तो मांडू का जहाज महल अफगान वास्तुकला का एक अच्छा उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंच बाघ अभ्यारण्य किन जिलों में स्थित है? तो पेंच बाघ अभ्यारण्य जो है आपका ये सिवनी और छिंदवाड़ा दो जिलों के अंदर आता है, यानी इसकी बाउंड्री पे आता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीके नायडू टेस्ट में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान थे, तो ये पहले थे, ठीक है। सीके नायडू टेस्ट मैच में भारतीय क्रिकेट टीम के कौन से नंबर के कप्तान थे? तो सीके नायडू ये पहले व्यक्ति ऐसे थे जो पहले आपके क्रिकेट के कप्तान बने थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने ज्योतिर्लिंग है? ठीक है, तो मध्य प्रदेश में जो दो ज्योतिर्लिंग है आपका, एक उज्जैन में मिलेगा और एक ओमकारेश्वर में आपको देखने को मिलेगा, दो है, अच्छे से याद रखिएगा। और धार के भोजशाला मंदिर की देवी की छवि अब के ऐतिहासिक संग्रहालय में प्रदर्शित की जाती है, तो ये लंदन में मिलेगी आपको। मतलब कि आपके जो भोज, भोजशाला मंदिर है वहाँ देवी की जो प्रतिमा थी, जो छवि थी, वो अब कहाँ देखने को मिलेगी? धार में थी ये, ठीक है, अच्छे से याद रखिएगा, धार में। तो अब ये कहाँ स्थापित की गई है, कौन से संग्रहालय में देखने को मिलेगी? तो ये लंदन के संग्रहालय में आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ऐतिहासिक पुस्तक में कहा गया है कि चंदेरी में, चंदेरी से लगभग तीन कूरों यानी छः मील की दूरी पर एक छोटी नदी बेतवा थी? तो कौन सी थी आपको ये बताना है, ठीक है। तो बाबरनामा में आपको देखने को मिलेगी, कहीं में? बाबरनामा में। नेक्स्ट है, 1956 में मध्य प्रदेश के पुनः संगठन के समय राज्यों में कितनी बड़ी सिंचाई परियोजनाएं थी? मतलब बड़ी सिंचाई परियोजनाओं की संख्या पूछी गई है 1956 के टाइम की, ठीक है। तो टोटल तीन बड़ी सिंचाई परियोजना उस समय थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओमकारेश्वर परियोजना कहाँ स्थित है? तो ओमकारेश्वर परियोजना ये आपको इंदिरा सागर परियोजना के 40 किलोमीटर अनुप्रवाह में देखने को मिलेगी, यानी इंदिरा सागर परियोजना के 40 किलोमीटर अनुप्रवाह में ये परियोजना स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा।
Narmada hydro electric development corporation limited को किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो ये 2000 में स्थापित किया गया था। अच्छे से याद रखिएगा 2000 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी चंबल नदी की उपनदी है? यानी चंबल नदी की सहायक नदी पूछी गई है तो पार्वती नदी चंबल में समा समापन हो जाता है। ये हमारी जो क्लासेस चल रही है आपकी एमपी की, वो प्लेलिस्ट में मैंने डाल दी है, अगर आपने नहीं देखा तो वहाँ जरूर देखिएगा। नदी ही पढ़ रहे हैं हम, नदी को बहुत अच्छे से बारीकी से क्लियर किया है, तो वहाँ पे मैंने बताया है इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से, जिनने पढ़ा है उनको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंडला जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान किसके बीच स्थित है? तो मंडला जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका बांधवगढ़ और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के बीच देखने को मिलेगा। याद रखिएगा, बांधवगढ़ और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के बीच जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मिलेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हम पुलिस इसका एसआई का पढ़ने वाले हैं, सब इंस्पेक्टर का क्वेश्चन है ये। चमड़े के खिलौने को जीआई टैग मिला है, कौन से चमड़े के खिलौने को? इंदौर के चमड़े के जो खिलौने हैं उनको जीआई टैग मिल चुका है। ये क्वेश्चन Previous year में पूछा गया है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कांच मंदिर कहाँ स्थित है? कांच मंदिर आपको इंदौर में देखने को मिलेगा, ये अच्छे से याद रखना है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कांच मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये इंदौर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रानी दुर्गावती राजकुमारी थी, कहाँ की थी? तो ये चंदेल वंश की राजकुमारी थी, अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बर्मन का मेला कितने दिनों तक चलता है? बर्मन का मेला तेरह दिनों तक चला चलता है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, इसको याद रखना है कि बर्मन का मेला कितने दिनों तक चलता है, तो ये तेरह दिनों तक चलता है और नरसिंहपुर में ये मेला देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में मंडी बोर्ड के कितने क्षेत्रीय कार्यालय हैं? तो मंडी बोर्ड के टोटल सात क्षेत्रीय कार्यालय आपको मध्य प्रदेश के अंदर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन थे? तो मतलब ये 2017 के टाइम पे हुए क्वेश्चन थे, तो उस टाइम पूछा गया था, तो उस समय कौन थे? सीता, डॉक्टर सीता शरण शर्मा, ठीक है। और अभी वर्तमान में कौन है, ये क्वेश्चन आपके लिए है, बहुत आसान क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको नहीं आता है तो आप गूगल से सर्च करें, उसके बाद कमेंट बॉक्स में उसको डालें, ताकि आपको चीज़ें याद रहेगी। आप अगर किसी चीज़ को सर्च करके या कहीं से ढूंढ के पता करते हैं तो आपको वो हमेशा याद रहती है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप करिएगा कि कौन है अभी। मालवा के प्रथम मराठा सूबेदार के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये मल्हार राव होलकर थे, ठीक है। मालवा के प्रथम मराठा सूबेदार के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये मल्हार राव होलकर को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2008 में भोपाल को विभाजित करके निम्न में से कौन सा संभाग बनाया गया था? तो नर्मदापुरम संभाग बनाया गया था। 2008 में भोपाल से विभाजित करके किस संभाग को बनाया गया था? तो नर्मदापुरम संभाग को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायत दिवस किस दिन मनाया जाता है? यानी पंचायती राज दिवस, पंचायत दिवस कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को मनाया जाता है। अच्छे से याद रखिएगा, अधिकतर एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकर दयाल शर्मा भोपाल के मुख्यमंत्री थे, तो किस टाइम थे शंकर दयाल शर्मा? उन्नीस सौ बावन से 1956 के बीच शंकर दयाल शर्मा आपके जो है कि मुख्यमंत्री थे।
आगे पूछा गया है कि मध्य प्रदेश की पहली बायोमेथेनेशन परियोजना का उद्घाटन हाल ही में कहाँ हुआ? तो ये भोपाल के अंदर हुआ था, ठीक है। तो ये पुराना 2017 का करंट अफेयर है जिसमें पूछा गया था बायोमेथेनेशन परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया, तो ये भोपाल के अंदर किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर, किस वर्ष में बैतूल का जिला मुख्यालय बैतूल बाजार से बदनूर स्थापित किया गया था? यानी कि किस वर्ष में बैतूल का जिला मुख्यालय बैतूल बाजार से बदनूर स्थानांतरण हुआ था? तो 1822 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार गंधर्व पुरस्कार किस वर्ष में स्थापित हुआ था? तो उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में कुमार गंधर्व पुरस्कार स्थापित हुआ था। साथियों थोड़ा स्पीड से पढ़ रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हम कवर कर सकें, क्योंकि हमारे पास बहुत क्वेश्चन पड़े हैं, दो तीन हज़ार से ऊपर क्वेश्चन होंगे। मैंने अभी तक गिनती नहीं की है, लेकिन लगभग इतने हो सकते हैं, इसलिए इन सबको कवर करवाना है, इसलिए मैं थोड़ा स्पीड से पढ़ रहा हूँ इसको। किस वर्ष में मध्य प्रदेश ने मलखम्ब को राजकीय खेल घोषित किया था? तो 2013 में मलखम्ब राजकीय खेल घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ राज्य के गठन के बाद की घाटी का मुख्य भाग छत्तीसगढ़ में चला गया। महानदी का जो भाग है वो आपको छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेगा, अधिकतर पार्ट छत्तीसगढ़ में चला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से लोक गायन में गायन में सिंगाजी, कबीर, मीरा इत्यादि जैसे संतों द्वारा रचे गए गाने गाए जाते हैं? तो ये निर्गुण में है, ठीक है। ये निर्गुण, निर्गुण में कौन कौन आते हैं? सिंगाजी, कबीर, मीरा इत्यादि संत आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी सब इंस्पेक्टर का क्वेश्चन है। महाभारत में कौन सी नदी को चार मान्यवती के नाम से जाना जाता है? या तो चर्मण्यवती बोल सकते हैं या फिर चार मान्यवती बोल सकते हैं। तो चर्मण्यवती नाम से आपको चंबल नदी को ही जाना जाता है, अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पवन, पवन ऊर्जा क्षमता के प्रतिशत उपयोग के अनुसार सभी रा, भारतीय राज्यों में से मध्य प्रदेश का स्थान है, यानी कि चौथा स्थान है काई में। ऊर्जा जो आपकी सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा जो है आपकी, उसके उपयोग में मध्य प्रदेश का स्थान पूछा है, तो ये तीसरा स्थान है मध्य प्रदेश का। मध्य आदि शंकराचार्य की गुफा कहाँ स्थित है? आदि शंकराचार्य की गुफा अगर पूछा जाए तो आपको ओमकारेश्वर खंडवा लगाना है, ओमकारेश्वर खंडवा। टीकमगढ़ के किसको जीआई टैग मिला है टीकमगढ़ में? तो आपका बेल धातु सामग्री, जो बेल धातु से बनती है सामग्री, उसको टीकमगढ़ के अंदर जीआई टैग मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बुंदेलखंड का अलहैत समुदाय अल्लाह उदल और उनके द्वारा लड़े गए युद्धों के बारे में गाता है, यानी कि कितने 52 युद्धों के बारे में आपको पता चलता है इससे अलहैत समुदाय के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस्ताद अमीर खान कहाँ के निवासी हैं? तो उस्ताद अमीर खान आपके इंदौर के हैं, ठीक है, अच्छे से याद रखिए, उस्ताद अमीर खान इंदौर के हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल श्री ओ पी कोहली किस वर्ष से इस पद पर नियुक्त हुए? यानी ओ पी कोहली का टाइम पीरियड पूछा गया है, किस वर्ष इनकी नियुक्ति हुई थी वहाँ पे, तो ये 2016 के टाइम पे हुई थी। ओम प्रकाश की ये पुराना करंट अफेयर है 2017 का साथियों, अभी करंट चेंज हो चुका है तो आप थोड़ा सा अपडेट हो जाएं और हमारी क्लासेज जो चल रही है उनको जरूर देखें, वहाँ मैं सारी चीज़ें क्लियर कर रहा हूँ। अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर प्ले लिस्ट में आप जाकर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपिल धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कपिल धारा आपको नर्मदा नदी पर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर्यटन स्थलों में से कौन सा ग्वालियर में स्थित है? तो ये गौस गौस मोहम्मद का मकबरा आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगा। गौस मोहम्मद का मकबरा ग्वालियर में है। और इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय अगर आपसे पूछा जाता है तो यह भोपाल में है, अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश मध्य भारत पठार क्षेत्र में निम्न में से कौन सी नदी का प्रवाह नहीं होता है? तो ये जामनेर, जामनेर में नहीं होता है, ठीक है। तो जामनेर का जो है कि प्रवाह नहीं होता है। बाकी आपको चंबल का मिलेगा, काली सिंध का मिलेगा, पार्वती का मिलेगा। जिनने वो क्लासेस देखी है उनको अच्छे से पता होगा क्योंकि मैप के थ्रू बताया गया है ये पूरी डिटेल। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से कौन सा दक्षिण का द्वार के नाम से जाना जाता है? बुरहानपुर को दक्षिण के द्वार के नाम से जाना जाता है। ये बुरहानपुर का दर्रा है, उसको ही जाना जाता है दक्षिण का प्रवेश द्वार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में निम्नलिखित पुरस्कारों में से कौन सा स्थापित किया गया था? तो ये कबीर पुरस्कार स्थापित किया गया था उन्नीस सौ छियासी सत्यासी में।
बिहारी लाल जो सतसई लिखने के लिए प्रसिद्ध थे, उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो ये बिहारी लाल सतसई का जन्म जो है आपका ग्वालियर के अंदर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ने तात्या टोपे को कहाँ मारा था? तो शिवपुरी के अंदर तात्या टोपे को ब्रिटिश सरकार ने मारा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जिलों में से कौन से जिले में से अलीराजपुर बना है? यानी अलीराजपुर को कौन से जिले से अलग करके बनाया गया है? तो झाबुआ जिले को तोड़कर ही अलीराजपुर को बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कालूजी महाराज का मेला कौन से क्षेत्र में आयोजित किया जाता है? तो पश्चिमी निमाड़ के अंदर आपका कालूजी महाराज का मेला आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष में गुंदेचा बंधु को पद्मश्री पुरस्कार मिला था? तो 2012 में आपके गुंदेचा बंधुओं को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री सिंगाजी सिंगाजी ताप विद्युत संयंत्र कहाँ स्थित है? ये परियोजना कहाँ पे चल रही है? तो ये खंडवा के अंदर है, ठीक है। संत सिंगाजी ताप विद्युत संयंत्र परियोजना खंडवा के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कितने प्रमुख मौसम हैं? तो इसमें तीन प्रमुख मौसम माने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ छप्पन में राज्यों के पुनर्गठन के बाद मध्य प्रदेश में कितने ज़िले थे? तो राज्यों के पुनर्गठन के बाद मध्य प्रदेश में 43 ज़िले थे। अभी अगर पूछा जाए तो 52 ज़िले अभी एमपी के अंदर हैं।
अगला क्वेश्चन है, सिंहस्थ का जो मेला लगता है उज्जैन के अंदर कितने वर्षों के अंतराल में लगता है? तो ये बारह वर्षों के अंतराल में लगता है। अगला क्वेश्चन है, सांची स्तूप प्रारंभिक रूप से और मूल रूप से निर्मित किया गया था। एक छोटी इमारत है, मतलब काई से बनाया गया, ईंटों से बना हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बरेदी नृत्य में दीवारी वास्तव में क्या है? अरे बरेदी नृत्य के अंदर जो दीवारी है ये वास्तव में क्या है? ये आपका प्रदर्शन से पूर्व की कविता है, ठीक है। दीवारी क्या है? एक कविता है प्रदर्शन से पूर्व की। अगला क्वेश्चन है, ढोला मारू जो कि मध्य प्रदेश में कई क्षेत्रों में गाया जाता है, ये वास्तव में किस राज्य का लोकगीत है? ये ये राजस्थान का लोकगीत है ढोला मारू। अगला क्वेश्चन है, देश के क्षेत्र का मतलब पूरे देश का जो क्षेत्रफल है उसका कितने प्रतिशत एमपी है? यानी एमपी 9.5% है पूरे देश का। अगला क्वेश्चन है, बांधवगढ़ किले के शिलालेख किस भाषा में है? तो ये बांधवगढ़ किले के संस्कृत भाषा में है शिलालेख, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के केंद्रीय पहाड़ी इलाकों इलाकों की जो ढलान है वो किस दिशा की ओर है? तो ये उत्तर दिशा की ओर है। आप देख सकते हैं कि किस लेवल के क्वेश्चन एमपी के अंदर पूछे जाते हैं peb में, तो आप इस तरीके के क्वेश्चन की तैयारी करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में शुभारंभ की गई ई रकम पोर्टल, ई रकम पोर्टल किस क्षेत्र के कल्याण से संबंधित है? ये किसानों से संबंधित है, अच्छे से याद रखना है, किसानों से संबंधित है। इस, किसके राज दरबार में तानसेन गीतकार थे? तो अकबर के टाइम में, ये अकबर के शासनकाल में जो तानसेन ये गीतकार थे। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में साहित्य परिषद को किस वर्ष में स्थापित किया गया था? यानी साहित्य परिषद किस वर्ष बनी थी? तो उन्नीस सौ चौवन में बनी थी साहित्य परिषद। अच्छे से याद रखिएगा, कई एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान को गठित किया गया था? यानी राष्ट्रीय उद्यान बना था, ये उन्नीस सौ पचपन में बना था और ये उससे पहले उन्नीस सौ तैंतीस में आपका अभ्यारण्य था। अगला क्वेश्चन है, कौन सी पहल औषधि पौधों के साथ वन क्षेत्रों को समृद्ध करने से संबंधित है? तो जनवादी संरक्षित क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला घनी वन आरक्षण जिलों की श्रेणी में आता है? यानी घने वन पाए जाते हैं, तो ये आपके सीधी के अंदर पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित निम्नलिखित लोक नृत्यों में से कौन सा स्थानीय स्तर पर झेला कहलाने वाली महिला द्वारा शुरू किया जाता है? ये मटकी के अंदर है, ठीक है। तो कौन सा मध्य प्रदेश में निम्नलिखित लोक नृत्यों में से कौन सा स्थानीय स्तर पर झेला कहलाने वाली महिला द्वारा शुरू किया जाता है? तो मटकी के अंदर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित लोक नृत्यों में से कौन सा नृत्य अविवाहित लड़कियों के लिए विशेष महत्व रखता है? तो नवराता, नवराता यानी नवरात्रि के टाइम में किया जाता है और सबसे ज़्यादा इसमें व्रत लड़कियों के द्वारा किए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, वार्षिक नृत्य समारोह लोकरंजन कहाँ आयोजित होता है? तो ये खजुराहो के अंदर होता है, इसको अच्छे से याद रखना है। लोकरंजन आपका कहाँ पे होता है नृत्य लोकरंजन? खजुराहो के अंदर, कहीं बार पूछा गया क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, ममलेश्वर या मामलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ओमकारेश्वर के अंदर स्थित है। ये ज्योतिर्लिंग है, एक ज्योतिर्लिंग उज्जैन के अंदर है और एक ओमकारेश्वर के अंदर है। अगला प्रश्न है, भारत में रबी की फसल की बुआई का समय क्या है? किस समय रबी की फसल बोई जाती है? तो सितंबर और अक्टूबर के बीच बोई जाती है। अगला प्रश्न है, राजा भोज राजपूतों के कौन से वंश से संबंधित है? तो राजा भोज परमार वंश से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कौन से शहर में भारत का सबसे बड़ा वैश्विक कौशल का यानी ग्लोबल स्किल पार्क कहाँ बनाया बनाया जाएगा यानी निर्मित होगा? ठीक है, तो भोपाल के अंदर। अगला प्रश्न है, ग्यारसपुर के अटखंबे और चौखंबे किसके दो अवशेष हैं? मंदिरों के अवशेष हैं। चौखंबे और अटखंबे ये ग्यारसपुर में हैं और ये मंदिरों के अवशेष हैं। निम्नलिखित भा-, निम्नलिखित भारतीयों में से रॉबिन हुड के नाम से जाना जाता है। रॉबिन हुड के नाम से किसे जाना जाता है? तात्या टोपे को बहुत अच्छे से याद रखना है, मोस्ट आईएमपी समझिएगा, इसको हर एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। तात्या टोपे, रॉबिन हुड किसे कहा जाता है? तात्या टोपे को कहा जाता है। घुघुआ कौन से राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है? तो घुघुआ जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान का प्रमुख स्थल है, अच्छे से याद रखना है। इंदौर भारत का सबसे बड़ा जो है कि शहर है, कौन से नंबर का? नौवें नंबर का सबसे बड़ा शहर ये आपका इंदौर है। अगला प्रश्न है, कौन से राजपूत समूह में रुद्र प्रताप सिंह संबोधित हैं, संबंधित है सॉरी, तो ये बुंदेल, बुंदेल वंश से, ठीक है, बुंदेलखंड से संबंधित है। तो कौन से राजपूत समूह से रुद्र प्रताप सिंह संबंधित है? तो बुंदेलखंड से, ठीक है, बुंदेलखंड से संबंधित है ये। अगला प्रश्न है, कागज की मुद्रा जारी करने वाले प्रथम देश कौन सा था? तो ये चीन ने किया था। कागजी मुद्रा सबसे पहले किसने चलाई थी? चीन ने चलाई थी। बरसाती बरता लोक नृत्य लोकगीत कौन से क्षेत्र का है? तो ये मालवा क्षेत्र का है। बरसाती बरता जो लोकगीत है ये मालवा में प्रचलित है। अगला क्वेश्चन है, शौकत महल कहाँ स्थित है? तो शौकत महल आपको भोपाल में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्टर्ड अधिनियम दो हज़ार अठारह सौ तेरह पारित होने के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? तो लॉर्ड मिंटो प्रथम, लॉर्ड मिंटो प्रथम था। चार्टर्ड अधिनियम 1813 जो पारित हुआ था उस समय। अगला क्वेश्चन है, नीमच को, को एक अलग जिला कब घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ अंठानवे में नीमच एक अलग जिला बना था। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में प्रथम बार सफ़ेद बाघ देखा गया था। 1915 में मध्य प्रदेश में सफ़ेद बाघ, बाघ देखा गया था सबसे पहले, ठीक है। अलीराजपुर और झाबुआ जनजाति के लकड़ी के शिल्प के केंद्र हैं, तो यानी भीली जनजाति, भील जनजाति यहाँ सबसे ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए भील जनजाति ही होगी अलीराजपुर और झाबुआ के अंदर।
अगला प्रश्न है, राज राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में कौन से बौद्ध परिषद का आयोजन किया गया था? यानी ये पहली जो बौद्ध सभा हुई थी वो राजगृह के अंदर हुई थी। अगला प्रश्न है आपका, बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य में निम्नलिखित जीवों में से कौन सा सबसे ज़्यादा देखने को मिला है? तो ठीक है, तो ये सांभर और चीतल आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मेला भामावाद गांव में आयोजित किया जाता है? तो तेताजी का मेला ये भामावाद गांव में आयोजित किया जाता है। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल के दौरान तैमूर लंग ने भारत पर हमला किया था? तो मोहम्मद शाह तुगलक के टाइम में आपके तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है, 1972 में भोपाल जिला जिले से बना था, यानी कि 1972 में भोपाल जिला कौन से जिले से बनाया गया था? अलग करके बनाया गया था, सीहोर से अलग करके बनाया गया था। इससे पहले भोपाल जो है सीहोर की तहसील हुआ करती थी, इससे अलग करके फिर भोपाल को जिला बनाया गया 1972 के टाइम पे। अगला प्रश्न है, पारधोनी कौन से समुदाय का लोकप्रिय नृत्य है? तो ये बेगा जनजाति का जो नृत्य है पारधोनी नृत्य है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शक्कर नदी किस नदी की उपनदी है, यानी कि सहायक नदी है? तो सहायक नदी ये नर्मदा की सहायक नदी कौन सी है? शक्कर नदी है। अगला प्रश्न है, शिवेंद्र सिंह कौन से खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है शिवेंद्र सिंह। अगला प्रश्न है, निराला सृजन पीठ किसका भाग है? तो यानी कि भारत भवन भोपाल, भारत भवन भोपाल के अंदर ही निराला सृजन पीठ है, तो ये इसी का भाग होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, बैतूल जिला कौन सी नदी का स्रोत स्थल है? यानी कि बैतूल जिले से कौन सी नदी निकलती है? ताप्ती नदी निकलती है। बैतूल के मुल्ताई से ताप्ती नदी का उद्गम होता है, इसलिए इसका स्रोत बैतूल को माना जाता है। अगला अगला प्रश्न है, बिरहा लोकगीत कौन से क्षेत्र में गाया जाता है? तो ये बघेलखंड में गाया जाता है। बिरहा कहाँ पे गाया जाता है? बघेलखंड के अंदर गाया जाता है। अगला प्रश्न है, कला वीथिका कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर के अंदर स्थित है। कला वीथिका कई बार पूछा गया है, अच्छे से याद रखिएगा। कला वीथिका कहाँ स्थित है? तो ग्वालियर के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न है, डिंडोरी को अलग जिला कब बनाया गया था? तो उन्नीस सौ अंठानवे में डिंडोरी को अलग जिला घोषित किया गया था। ठीक है साथियों, ये था आज का हमारा सेशन। हम इस सेशन के ऊपर 50 लाइक का टारगेट रखते हैं। अगर आप 50 लाइक करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा। और उम्मीद है साथियों आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वीडियो को वॉच करने के लिए थैंक यू सो मच.